मेरे प्यारे देश्वासियों, चेनने से स्री देवी वर्दराजन जी ने मुझे एक रिमाइंडर बेजा है, उन्होंने माय गौव पर अपनी बात कुछ इस प्रकार से लिखी है, नए साल के आने में अब पांच महने से भी कम समय बचा है, और हम सब जानते हैं कि आने वाला नया साल इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स के तौर पर मनाये जाएगा, उन्होंने मुझे देश का एक मिलेट मैप भी बेजा है, साथ ही पूछा है कि क्या आप मन की बात में आने वाले एपिसोड में इस पर चलता कर सकते हैं, मुझे अपने देश वास्यों में इस तरह के जजबे को देखकर बहुती आनन की अनुभूती होती है, आपको याद होगा कि उनाइटेड नेशन्स ने एक प्रस्ताव पारित कर वर्स 2023 2023 को इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स गोशित किया है, आपको ये जानकर भी बहुत खोशी होगी कि भारत के ये ये जेवर के प्रस्ताव को सतर से जानदा देशों का समर्थन मिला था, आज दुनिया भर में इसी मोटे अनाज का मिलेट्स का क्रेज बढ़ता जा रहा है, साथियों जो मैं मोटे अनाज की बात करता हूं, तो मेरे एक प्रहास को भी मैं आज आपको शैर करना चाहता हूं, पिछले कु भारत में कोई भी जब विदेशी महमान आते हैं, राष्टाद्यक्ष भारत आते हैं, तो मेरी कोशिच रहती है कि भोजन में भारत के मिलेट्स, यहने मारे मोटे अनाज से बनी हुई डिसेज बनवाओं, और अनुभव यह आया है, इन महानुभाओं को यह डिसेज बहु करते हैं, मिलेट्स, मोटे अनाज, प्राचिन कार्चर ही हमारे एग्री कल्चर, कल्चर और सिविलाइसर का हिस्सा रहे हैं, हमारे वेदों में मिलेट्स का उलेख मिलता है और इसी तरह पुरान नुरु और तोलकप पियम मैं भी, इसके बारे में बताया गया है, आप कि मिलेट्स जरूर देखने को मिलेंगे हमारी संस्कृति की तरह मिलेट्स में भी बहुत विविद्दाइं पाई जाती हैं च्वार बाजरा रागी सावा कंगनी चीना कोदो कुटकी कुट्टू इस सब मिलेट्स ही तो है भारत विश्व में मिलेट्स का सबसे बड़ा पादक देश हैं इसलिए इस पहल को सफल बनाने की बड़ी जिम्मेदारी भी हम भारत वास्यों के कंदे पर ही हैं हम सब को मिलकर इसे जन अंदुलन बनाना है और देश के लोगों में मिलेट्स के प्रती जागुरुकता भी बढ़ानी है और साथियों आप तो भली बात ही मिलेट्स किसानों के लिए भी भाइदेमंद है और वो भी खास करके छोटे किसानों को दरसल बहुती कम समय में फसल तयार हो जाती है और इसमें ज्यादा पानी की आवश्रक्ता भी नहीं होती है हमारे छोटे किसानों के लिए तो मिलेट्स विशे इस रुप से लापकरी है मिलेट्स के भूसे को बहतरीं चारा भी मना जाता है आजकल युवापीडी, हेल्दी लिविंग और इटिंग को लेकर बहुत फोकस है इस हिसाब से भी देखें तो मिलेट्स में भरपुर्प्र कोई लोग तो इसे सूपर फुड भी बोलते हैं मिलेट्स से एक नहीं अनेक लाब है ओवेसिटी को कम करने के साथ ही दायवेटीज, हाइपरटेंशन और हार्ट रिलेटर डिसीज की खत्रे को भी कम करते हैं इसके साथ ही ये पेट और लिवर की बिमारियों से बचाव में मतद्गार है थोड़े दिर पहले ही हमने कूपोशन के बारे में बात की हैं कोप पोशन से लडने में भी मिलेट्स काफी लाबदायक हैं क्योंकि ये प्रोटीन के साथ साथ एनर्जी से भी भरे होते हैं देश में आज मिलेट्स को बढ़ावा देने के लिए काफी कुछ किया जा रहा है इससे जूड़ी रिसर्च और इन्योवेशन पर फोकस करने के साथ ही एपियोस को प्रोसाइद किया जा रहा है ताकि उत्मादन बढ़ाये जा सके मेरा अपने किसान भाई बहनों से यही आग रहे हैं कि मिलेट्स यानि मोटे अनाज को अधीक से अधीक अपनाएं और इसका फायदा उठाए है मुझे देखकर काफी अच्छा लगता है कि आज कई ऐसे स्टार्टस उभर रहे हैं जो मिलेट्स पर काम कर रहे हैं इनमे से कुछ मिलेट कूकीज बना रहे हैं तो कुछ मिलेट पैंकेक्स और डोसा भी बना रहे हैं वही कुछ ऐसे हैं जो मिलेट एनर्जी बार्स और मिलेट ब्रेक्फास्ट आयार कर रहे हैं में इस खेतर में काम करने वाले सभी लोगों को बहुत-बहुत सुबकामनाई देता हूं त्योहारों के इस मौसम में हम लोग अधिकतर पक्वानों में भी मिलेट का उप्योग करते हैं आप अपने घरों में बने ऐसे पक्वानों की तस्वेरे सोशल मीडिया पर जरूर शेयर करें ताकि लोगों के बीच मिलेट्स को लेकर जागरुकता बढ़ाने में मदद मिले मेरे पहरे देश्वासियों अभी कुछ दिन पहले मैंने अरुनाचल प्रदेश के सियांग जिले में जोर सिंग गाउं की एक खबर देखी ये खबर एक ऐसे बड़लाव के बारे में थी जिसका इंतजार इस गाउं के लोगों को कई वर्षों से था दरसल जोर सिंग गाउं में इसी महने स्वतंतरता दिवस के दीन से 4G इंटरनेट की सेवाई शुरू हो गई है जैसे पहले कभी गाउं में बिजली पहुँचने पर लोग खुश होते थे अब नए भारत में बैसी ही खुशी 4G पहुँचने पर होती है अरुनाचल और नौर्थ इसके दूर सुदूर इलाकों में 4G के तोर पर एक नया सुर्यवदय हुआ है इंटरनेट कनेक्टिविटी एक नया सभेरा लेकर आई है जो सुविधाय कभी सिर्फ बड़े शहरों में होती थी वो डिजिटल इंडिया ने गाउं गाउं में पहुचा दी है इस वज़े से देश में नए डिजिटल एंटर्परिनर पैदा हो रहे है राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावजी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ दरजी ओनलाइन दरसल सेठा सी रावज कोविड के पहले टेलरिंग का काम करते थे कोबिड आया तो रावजी ने इस चुनोटी को मुश्किल नहीं बलगी आउसर के रूप में लिया उन्होंने Common Service Center यानी CSCE Store जोइंग किया और ओनलाइन कामकार शुरू किया उन्होंने देखा कि ग्राहग बड़ी संख्या में मास्का ओडर दे रहे हैं उन्होंने कुछ महिलाओं को काम पर रखा और मास्क बनवाने लगे इसके बाद उन्होंने दरजी ओनलाइन नाम से अपना ओनलाइन स्टोर शुरू कर दिया जिसमें और भी कही तरह से कपड़े वो बना कर बेचने लगे आज डिजिटल इंडिया की ताकत से सेठा सींजी का काम इतना बढ़ चुका है कब उन्हें पूरे देश से ओर्डर मिलते हैं सैंक्डो महिलाओं को उन्होंने अपने यहां रोजगार दे रखा है डिजिटल इंडिया ने यूपी के उन्नाओं में रहने वाले ओम प्रकास सींजी को भी डिजिटल एंटर्परिनर बना दिया है उन्होंने अपने गाउं में एक हजार से जारा ब्राडबेंड कनेक्शन सापिप किये हैं ओम प्रकास जी ने अपने कॉमन सर्विस सेंटर के आस्पाप निशुल का वाइफाई जोन का भी निर्मार किया है जिससे जरुवत मन लोगों की बहुत मदद हो रही है ओम प्रकास जी का काम अब इतना बढ़ गया है कि उन्होंने बिश से जादा लोगों को नोकरी पर रख लिया है कि लोग गाउं के स्कूल, अस्पतार, तैसील आफिस और आंगनवाडी के इंदरों तक ब्राडबेन कनेक्शन पहुचा रहे हैं और इसे रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं कॉमन सर्विस सेंटर की तरह ही गवर्मेंट इ मार्केट प्लेस यानि जेम पॉर्टर पर भी ऐसी कितनी सक्से स्टोरी देखने को मिल रही है साथ्यों मुझे गावों से ऐसे कितने ही संदेश मिलते हैं जो इंटरनेट की वज़न से आये बढ़लाओं को मुझसे साजा करते हैं इंटरनेट ने हमारे युवा साथ्यों की पढ़ाई और सिखने के तरीकों को ही बदल दिया है जैसे कि यूपी की गुडियां से जब उन्नाव के अमोया गावों में अपनी ससुरार आई तो उन्हें पढ़ाई की चिंता हुई लेकिन भारत नेट ने उनकी चिंता का समधान कर दिया गुडियां ने इंटरनेट के जर्गे अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाया और अपना ग्रेजुएशन भी पूरा किया गाव गाव में से कितने ही जीवन डिजिटल इंडिया भ्यान से नई शक्ति पा रहे हैं आप मुझे गावों के डिजिटल एंटर्परिनर के बारे में जादा से जादा लिख करके भेजें और उनकी सक्से स्टोरीज को सोचल मेडिया पर भी जरूर साजा करें मेरे पैरे देश वासियों कुछ समय पहले मुझे हिमाचल प्रदेश से मन की बात के एक स्टोरता रमेश जी का पत्र मिला रमेश जी ने अपने पत्र में पहाडों की कई खुब्यों का जिक्र गिया है उन्होंने लिखा कि पहडों पर बस्तियां भले ही दूर दूर बस्ति हो लेकिन लोगों के दिल एक दूसरे के बहुत नदिक होते हैं वाकई पहडों पर रहने वाले लोगों के जीवन से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं पाहडों की जीवन शैली और संस्कृति से हमें पहला पार तो यहीं मिलता है कि हम परिस्तित्यों के दबाव में ना आएं तो आसानी से उन पर विजय भी प्राप्त कर सकते हैं और दूसरा हम कैसे स्थानिय संसाधनों से आत्मनिरवर बन सकते हैं जिस पहली सिक्का जिक्र मैंने किया उसका एक सुन्दर चित्र इन दिनों स्पीती खेत्र में देखने को मिल रहा है स्पीती एक जंजाती खेत्र हैं यहां इन दिनों मटर तोड़ने का काम चलता है पहाडी खेतों पर एक महनत बरा और मुश्किल काम होता है लेकिन यहां गाउं के महलाए इकटा होकर एक साथ मिलकर एक दूसरे के खेतों से मटर तोड़ती हैं इस काम के साथ साथ महलाए स्थानिय गीत छपरा माजी छपरा ये भी गाती हैं यानि यहां आपसी सहयोग भी लोग परंपरा का एक हिस्सा है स्पीती में स्थानिय संसाधनों के सदुपियों का भी बहतरिन उधारन मिलता है स्पीती में किसान जो गाय पाते हैं उनके गोबर को सुखा कर बोरियों में भर लेते हैं जब सर्दियां आती हैं तो इन बोरियों को गाय के रहने की जगह में जिसे यहां खुड कहते हैं उसमें बिशा दिया जाता है बर्पबारी के बीच ये बोरियां गायों को ठंड से सुरक्षा देती हैं सर्दियां जाने के बाद यही गोबर खेतों में खाद के रुप में इस्तिमाल किया जाता है यानि पशूओं के बेश से ही उनकी सुरक्षा भी और खेतों के लिए खाद भी खेती की लागत भी कम और खेत में उपज भी जादा इसलिए तो एक शेत्र इन दिनों प्राकृतिक खेती के लिए भी एक प्रेणा बन रहा है साथियों इसी तरह के कई सरानिय प्रयास हमारे एक और पहड़ी राज्य उत्राखन में भी देखने को मिल रहे हैं उत्राखन में कई प्रकार के अवश्रदी और मनस्पतिया पाई जाती है जो हमारे सहत के लिए बहुत फायदेमन होती है उन्ही में से एक फल है बेडू इसे हिमालयन फिक के नाम से भी जाना जाता है इस फल में खनीज और विटामीन भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं लोग फल के रुप में तो इसका सेवन करते ही हैं साथ ही कई बिमारियों के इलाज में भी इसका उप्योग होता है इस फल की इनी खुबियों को देखते हुए अब बेडू के जूस इससे बने जैम, चटनी, अचार और इन्हें सुखा कर तयार किये गए ड्राइफूट को बाजार में उतारा गया है पिथोरा गड़ प्रसासन की पहल और स्थानिय लोगों के सहयोग से बेडू को बाजार तक अलग-अलग रूपों में पहुचाने में सफलता मिली है बेडू को पहाडी अंजीर के नाम से ब्रांडिंग करके ऑनलाइन मार्केट में भी उतारा गया है इससे किसानों को आयका नया स्रोत तो मिलाई है साथ ही बेडू के अउसदिये गुणों का फायदा दूर-दूर तक पहुचने लगा है मेरे प्यारे देश्वासियों मन की बात में आज शुरुवात में हमने स्वतंत्रता दिवस के एक महान पर्व के साथ साथ आने वाले दिनों में और भी कई पर्व आने वाले है अभी कुछ दिन बाद ही भगवान गनेश्ट की आराधना का पर्व गनेश्चतूर्थी है गनेश चतुर्थी यानि गनपती बप्पा के आशिरवात का पर्वा गनेश चतुर्थी के पहले ओनम का पर्व भी शुरू हो रहा है विशेश रुप से केरला में ओनम शांति और सम्रुति की भावना के साथ मनाये जाएगा तीस अगस्त को हर्ताली का तीज भी है ओडिसा में एक सितंबर को नुवाखाई का पर्व भी मनाये जागा नुवाखाई का मतलब ही होता है नया खाना यानि ये भी दूसरे कई पर्वों की तरह ही हमारी क्रशी प्रंपरा से जुड़ा त्योहार है इसी बीच जैन समायत का स समसरी पर्व भी होगा हमारी सभी पर्व हमारी सांस्कृतिक सम्रुद्धी और जिवन्तता के परियाय है मैं आप सभी को इन तोहारों और विशेस अवसरों के लिए शुब कामनाई देता हूं इन पर्वों के साथ साथ कल 29 अगस को मेजर ध्यान चन्जी की जन्म जेनती प हमारे युवा खिलाडी वैश्विक मंचों पर हमारे तिरंगे की शान बढ़ाते रहें यही हमारी ध्यान चन्जी के परती स्रद्धानली होगी देश के लिए हम सभी मिलकर ऐसे ही काम करते रहें देश का मान बढ़ाते रहें इसी कामना के साथ मैं अपनी बात सवाब तो करता हूं अगले हमा एक बार फिर आपसे मन की बात होगी बहुत-बहुत धन्यवाद ये ये जेवर के लिए पती के साथ जगडा नहीं करती बलकि खुद जेवर बना कर बेच कर महीनों तक लाखों की कमाई करती हैं आपको भी कमाना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए